जय हिंद दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं इंडिया पोस्ट यानी कि भारतीय डाक उत्तर प्रदेश GDS भर्ती 2020 Online Form के अंदर कैसे आप चेंजेस कर सकते हो, यानी कि अगर आपके फॉर्म के अंदर फॉर्म को भरते समय कोई मिस्टेक हो गई है तो आप उसको कैसे सही कर पाओगे, ये जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है और क्या ट्रिक हो सकती है जिसके माध्यम से आप इसके अंदर संशोधन कर सकते हो। तो आपको इस वीडियो को पूरा जरूर देखना है। बट यहाँ पर दोस्तों आपको फॉर्म फिलअप के अंदर जानकारी कैसे सही करें ये बताने से पहले मैं आपको जो इस वीडियो का जीके का क्वेश्चन है वो बता देता हूँ, फिर बाद में बात करते हैं इसके बारे में। तो यहाँ पर जो आपका सवाल है इस वीडियो का वो है आपका शक कैलेंडर का पहला महीना कौन होता है। तो यहाँ पर आपके ऑप्शन है option A Chaitra, option B Vaisakh, option C Kartik और ऑप्शन डी माघ। तो जो भी आपको लगता है राइट आंसर है वो आपको कमेंट के माध्यम से बता देना है। अब चलिए दोस्तों बात करते हैं मेन जानकारी के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हो कि इंडिया पोस्ट ने उत्तर प्रदेश डाक विभाग के अंदर भर्ती निकाली हुई है 3951 पदों पर, जिसमें कि 10वीं पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, अब चाहे आप भारत की किसी भी स्टेट से हो। तो यहाँ पर जानकारी यह है कि इसमें बहुत सारे लोग अप्लाई करते हैं और जब आप लोग फॉर्म फिलअप करते हो तो उस वक्त भी आपको आपके द्वारा भरी गई जानकारी को दोबारा चेक करने का और उसको सही करने का ऑप्शन दिया जाता है। बट उसके बाद भी बहुत सारे कैंडिडेट के फॉर्म के अंदर बाद में जब वो प्रिंट निकालते तो देखने को मिलता है कि इसमें कोई मिस्टेक है और आप चाहते हैं कि हम उसको चेंज कर सके, बट आप उसको चेंज नहीं कर पाते। तो इसी को देखते ये वीडियो मैं आपके लिए लेकर के आया हूं। अभी यहाँ पर अभी आपका एक सवाल ये भी होगा कि क्या इसकी फॉर्म फिलअप की डेट आगे बढ़ सकती है या नहीं। तो दोस्तों अगर देखा जाए जो लॉकडाउन चल रहा है तो उसकी वजह से मुझे उम्मीद नाइन्टी नाइन परसेंट है कि आपकी डेट फॉर्म फिलअप की आगे बढ़ेगी, जो कि अभी 22 अप्रैल है, और वो जब बढ़ेगी मे बी आपको 2 से 4 दिन के बीच में ही देखने को मिल जाएगा। तो ये भी आप क्लियर कर लीजिए अगर आपका ये सवाल था। तो यहाँ पर बात करते हैं कि कैसे आप इसमें चेंजेस कर पाओगे। तो दोस्तों अगर बात करें ऑफिशियली, तो ऑफिशियली आप इसमें एक बार फॉर्म सबमिट करने के बाद कोई भी चेंजेस नहीं कर पाओगे। बट यहाँ पर अगर आप ट्रिक इस्तेमाल कर रहे हो या फिर ये कहे कि सर आप अपनी तरफ से बताइए कि क्या हम कर सकते हैं इसके अंदर चेंजेस करने के लिए, तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आप चेंजेस तो अपने फॉर्म को एक बार सबमिट करने के बाद किसी भी रूप में नहीं कर सकते। बट यहाँ पर ऐसा भी नहीं है कि अगर आपने इतने काफ़ी समय तक वेट किया है किसी भर्ती के आने का और आपका अगर उसके अंदर कोई गलती हो जाती है, मिस्टेक हो जाती है, तो आप उसको ऐसे ही छोड़ दें, आप उसमें दूसरा जो आपके पास एक ऑप्शन है उसको ट्राई ना करें। तो ऑप्शन यहाँ पर बेसिकली ये है कि आप दूसरा फॉर्म अप्लाई कर सकते हो न्यू नंबर के साथ में।
यानी कि जब आप रजिस्ट्रेशन करते हो तो आपको वहाँ पर अपना जो नंबर आपने पहले अप्लाई करते समय इस्तेमाल किया था फ़ोन नंबर, वो इस्तेमाल नहीं करना है, आपको दूसरा इस्तेमाल करना है और आप अप्लाई कर पाओगे। अब यहाँ पर अगर आप दूसरे नंबर से अप्लाई करते हो तो आपके मन में एक सवाल ये आता है कि क्या जो हमने पहले फॉर्म फिलअप किया था क्या वो रिजेक्ट हो जाएगा, क्योंकि अगर वो रिजेक्ट होगा तभी हमारे चांसेस ज़्यादा होंगे। तो मैं आपको बता दूँ कि वो आपका मेरिट लिस्ट जब लगेगी उस वक्त रिजेक्ट नहीं होगा, क्योंकि इनके सिस्टम को नहीं पता कि आ, जो आपके उनके पास जानकारी पहुंची है वो क्या सही, वो सही है या गलत है। वो उनको तब मालूम होता है जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पर जाते हो और उनके पास जो वहाँ पर एक इंफॉर्मेशन ऑनलाइन माध्यम से पहुँचती है वो इन्फॉर्मेशन, और जब आप वहाँ पर डॉक्यूमेंट पेश करते हो, उनको दिखाते हो, तो तब उनको पता चलता है कि आपने क्या जानकारी फॉर्म के अंदर भरी थी और क्या जानकारी आप उनको दिखा रहे हो, तब जा कर के आपका फॉर्म रिजेक्ट होता है। बट इस सिचुएशन में क्या होगा, आपका जो फॉर्म है वो दोनों एक्टिव रहेंगे, बट जब आपकी मेरिट लिस्ट आ जाएगी उस वक्त आपके जो रजिस्ट्रेशन नंबर होंगे दोनों फॉर्म के अलग-अलग होंगे, अलग-अलग होंगे। तो अगर आपके दोनों नंबर मेरिट लिस्ट के अंदर हो रजिस्ट्रेशन के, अगर आपकी परसेंटेज हायर है तो आपको क्या करना है, आपको जो आपने बाद में फॉर्म फिलअप किया था, जो कि आप मानते हैं कि ये फॉर्म मैं एक्सेप्ट करता हूँ और इसी फॉर्म को मैं अटेंड करूँगा, तो जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो तो आपको वहाँ पर सेकंड फॉर्म की जो कॉपी है वो और डॉक्यूमेंट रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट है वो लेकर के वहाँ पर जाने होंगे और फर्स्ट फॉर्म को आपको भूल जाना है, क्योंकि उसके बारे में जब उसको कोई अटेंड ही नहीं करेगा तो ऑटोमेटिकली रिजेक्ट माना जाएगा। और ऐसा भी नहीं है कि अगर आपने दो फॉर्म फिलअप कर दिए तो आपका एक फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा या फिर दोनों रिजेक्ट हो जाएंगे, आपका कोई भी फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा। आपका नाम लिस्ट में जैसे ही आता है तो आपको जो लगता है कि इस फॉर्म को मैं एक्सेप्ट करता हूं और इसके डॉक्यूमेंट में पेश कर सकता हूं, तो आपको वहां पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में वही डॉक्यूमेंट दिखाने होंगे। तो दोस्तों यही थी आपके इसके बारे में कंप्लीट जानकारी, और साथ ही यही एक वो ट्रिक है जिस माध्यम से आप अपनी मेहनत या फिर जितना वेट आपने भर्ती को आने तक किया है उसको आप कंटिन्यू रखना चाहते हैं, क्योंकि ऐसा नहीं है कि आपने इतना वेट किया और आपसे एक छोटी सी मिस्टेक हो गई और फिर आप उसकी वजह से वो इतना वेट जो आपने किया है उसको छोड़ दे। आप ऐसे जाने नहीं दे, दे सकते, क्योंकि क्या पता फिर कब ये भर्ती आए, तब तक आप क्या पता इसमें अप्लाई करने के लिए इंटरेस्ट हो या ना हो। तो इसलिए आपको ये ट्रिक जरूर इस्तेमाल करनी है। इसमें बस जो आपके जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है इनको फीस तो एक्स्ट्रा देनी होगी, बट यहाँ पर आपके पास जो चांसेस है वो दोबारा से एक्टिव हो जाएगा और आपको कोई प्रॉब्लम भी नहीं आएगी। तो दोस्तों बस यही थी जानकारी जो कि मुझे आप लोगों तक शेयर करनी थी। अगर आपने अभी तक फॉर्म फिलअप नहीं किया तो आपको मैं अपनी जो मैंने फॉर्म फिलअप की वीडियो बनाई है उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वो वीडियो वॉच करके अप्लाई कर लीजिए अगर आप इस फॉर्म को बिना किसी मिस्टेक के भरना चाहते हो। तो दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में बस आपसे कहना चाहूँगा कि प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ GyanDev Host यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को दबा दे ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। जय हिंद दोस्तों।